आज मेरे सामने एक किताब है, ये बड़ी खूबसूरत किताब है और इस किताब में हिंदुस्तान के बहुत ही मशहूर लेखक नामवर सिंह ने एक बात लिखी है और बहुत अच्छी बात लिखी है। मैं चाहता हूं कि उसको मैं आपको पढ़ के सुनाऊं। उन्होंने लिखा है कि मंदिर बने न बने ये राम जाने, मंदिर बने या न बने ये राम जाने, लेकिन HemantSharma जी की एक पुस्तक का जो मंदिर है ये बन गया है और ये अमर है, ये कभी खत्म होने वाला नहीं है। ऐसा मंदिर एक लेखक ही बना सकता है। भगवान राम अयोध्या में रहे, लेकिन उन्हें आम लोगों तक काशी ने पहुंचाया। तुलसीदास ने काशी के रामचरित मानस की रचना की और अब 500 साल से भी ज़्यादा समय के बाद बनारस के ही लेखक HemantSharma की यह पुस्तक आई है और राम और उनकी जन्मभूमि पर ऐसी प्रामाणिक पुस्तक पहले कभी नहीं आई और अब तो मुझे उम्मीद है कि आएगी भी नहीं। और यह किताब पढ़ के मेरा जीवन सार्थक हुआ। मैं आपसे बताऊं कि जो कुछ उनके शब्द हैं वो शत प्रतिशत सच हैं। इस किताब में जितनी भी बातें दर्ज हैं वो सब ऐसी बातें नहीं हैं जो सुनी सुनाई हैं या देखी दिखाई हैं। ये वो बातें हैं जो उन्होंने अपनी आंखों से देखा है। इस किताब में उन्होंने वो सारी चीज़ें लिखी हैं जो अयोध्या में उन्होंने खुद देखा है, खुद जिया है और वो सब घटनाएं उनके सामने हुई हैं। तो इससे बेहतरीन किताब और आपको कहाँ मिल सकती है। और ये इतनी दिलचस्प किताब है कि मुझे लगता है एक बार अगर आप पढ़ना शुरू करेंगे तो जब तक ख़त्म नहीं होगी इसे आप बंद नहीं करेंगे। मेरी बहुत हार्दिक शुभकामनाएं उनके साथ हैं और मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि ये किताब घर घर और जन जन तक पहुँचे।